तो हाँ दोस्तों, बहुत से ऐसे smartphone यूज़र जिनको अपने लिए एक प्रीमियम curved display वाला फ़ोन लेना है, क्योंकि नॉर्मल डिस्प्ले के मुकाबले curved display के साथ आने वाले smartphone दिखने में काफ़ी स्टाइलिश और प्रीमियम होते हैं। और तो और curved display वाले smartphone में आपको स्पेसिफिकेशन भी टॉप नॉच की मिल जाती है। तो हाँ दोस्तों, आपको भी लेना है curved display वाला फ़ोन और आपका बजट तीस हज़ार है तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि मैंने आपके लिए top three best curve display phone find out किए हैं तीस हज़ार के अंदर में, जिसमें आपको सारे फ़ोन्स के अंदर curved display तो मिल ही जाएगा और अदर भी काफ़ी सारे कमाल के स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आपको 200 मेगापिक्सल वाला फ्लैगशिप कैमरा मिल जाएगा और गेमिंग के लिए आपको पावरफुल 5G processor मिल जाएगा और 180 वाट का फास्ट चार्जर भी मिल जाएगा इन द बॉक्स. और मैंने इन सारे फ़ोन्स को number three to one rank wise order किया है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, तीसरे नंबर पर आता है इन्फिनिक्स अल्ट्रा जीरो और इस फोन में आपको curved display के साथ साथ 200 मेगापिक्सल वाला फ्लैगशिप कैमरा सेंसर दिया गया है। तो चलिए डिटेल में जानते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, लेकिन उससे पहले इसके कुछ बेसिक फीचर्स और बिल्ड क्वालिटी के बारे में जान लेते हैं। तो ये smartphone में आपको प्लास्टिक की बॉडी दी गई है जो टेक्सचर डिज़ाइन के साथ आता है, लेकिन प्लास्टिक की बॉडी होने के बावजूद भी ये फ़ोन दिखने में काफ़ी गुड लुकिंग और अच्छा लगता है। बट ये फ़ोन आपको यूज़ करने में थोड़ा सा भारी फील लग सकता है क्योंकि इस फ़ोन का वेट 213 ग्राम है। और इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें डुअल स्टेरियो स्पीकर दिया गया जिसकी साउंड क्वालिटी एक्चुअली में काफ़ी अच्छी और लाउड है। और इसमें आपको 5G के टोटल 12 बैंड्स दिए गए हैं और सिक्योरिटी के लिए आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दिया गया है। तो ये थे इसके कुछ एडिशनल फीचर्स। चलिए अब बात करते हैं इसके मेजर स्पेसिफिकेशन के बारे में और स्टार्ट करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो इसमें आपको 6.81 इंचेस की F H D plus three D curved AMOLED display दी गई जिसपे काम करती है 120 हर्ट्ज की फास्ट रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट और 900 नीट्स की पीक ब्राइटनेस भी इसके डिस्प्ले में दी गई है। इसके डिस्प्ले की क्वालिटी और कर्वनेस एक्चुअली में काफ़ी इंप्रेसिव है और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी काफ़ी अच्छी है और 120 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट की हेल्प से इसका डिस्प्ले काफ़ी स्मूथ और स्टेबल काम करता है। और इसका डिस्प्ले काफ़ी बड़ा भी है तो मल्टीमीडिया लवर्स को इसके डिस्प्ले से कोई भी इशू नहीं होगा। और इसके पावर हाउस की बात करें तो आपको इसमें 4500 मिली एम्पेयर की बैटरी दी गई जो सपोर्ट करती है 180 वाट के फास्ट चार्जर को, जो इस डिवाइस को 20 मिनट के अंदर फुल चार्ज कर देगा। और इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको इसमें MediaTek Dimensity 920 का 5G chipset दिया गया जो एक सिक्स एन एम बेस्ड प्रोसेसर है जिसका एंटुटू स्कोर चार लाख पचास हज़ार के आसपास देखने को मिल जाता है। ये चिपसेट काफ़ी पुराना और वेल कैपेबल है जिसमें आपको परफॉर्मेंस काफ़ी स्टेबल मिल जाती है और आप इस पे पबजी को 40 टू 60 एफ पी एस पे हाई सेटिंग पे इजीली रन कर पाओगे। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया है जिसपे से मेन कैमरा है 200 मेगापिक्सल का विथ OIS, जिससे आप फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। और 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है और फ्रंट फेस कैमरा में आपको 32 मेगापिक्सल की सेल्फी शूटर दी गई है। इसके मेन कैमरा में आपको सैमसंग का फ्लैगशिप कैमरा सेंसर दिया गया जो एक्चुअली में काफ़ी अच्छा काम करता है।
और डिटेल और डायनेमिक रेंज को अच्छे से कैप्चर कर लेता है। और इसकी सेल्फी भी अच्छी काम करती है, जो दिन के समय स्किन टोन को अच्छे से कैप्चर कर लेती है। और फाइनली बात करें इसके प्राइसिंग के बारे में तो इसके एट टू फिफ्टी सिक्स का प्राइस बत्तीस हज़ार पड़ता है, लेकिन बैंक ऑफर अप्लाई करने के बाद आप इस डिवाइस को तीस हज़ार पे बाय कर पाओगे और आप एट जी बी रैम को वर्चुअली तेरह जी बी तक एक्सपेंड भी कर पाओगे। तो गैस चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मेरे इस लिस्ट पे सेकंड नंबर पे आता है इंडिया का चीपेस्ट curved display वाला smartphone Realme ten Pro Plus 5G। तो चलिए जानते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, लेकिन उससे पहले इसके कुछ बेसिक फीचर्स और बॉडी के बारे में जान लेते हैं। ये फ़ोन काफ़ी शाइनी और ग्लॉसी है, जिसके कारण लगता है ये फ़ोन ग्लास बॉडी का बना है, बट इस फ़ोन में आपको प्लास्टिक की बॉडी दी गई है। और डिज़ाइन के मामले में ये फ़ोन दिखने में काफ़ी स्टाइलिश और प्रीमियम लगता है। और डिज़ाइन के साथ साथ इसकी इन हैंड फील भी काफ़ी कमाल की है, क्योंकि इस फ़ोन का वेट सिर्फ 176 ग्राम है और इसकी थिकनेस 7.78 mm की है। और इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें डुअल स्टेरियो स्पीकर दिया गया, बट इसमें आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक नहीं दिया गया है। और इसमें आपको 5G के 11 बैंड्स दिए गए और सिक्योरिटी के लिए आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दिया गया है। और इसके सिक्स वन ट्वेंटी एट का प्राइस पच्चीस हज़ार पड़ता है फ्लिपकार्ट के ऊपर। तो गाइस चलिए अब बात करते हैं इसके मेजर स्पेसिफिकेशन के बारे में और स्टार्ट करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो इसमें आपको 6.7 इंचेस की F H D plus curved OLED display दी गई, जिसपे काम करते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज की फास्ट रिफ्रेश रेट और थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट और 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस पे इसके डिस्प्ले में दी गई है। इसके डिस्प्ले की क्वालिटी एक्चुअली में काफ़ी इंप्रेसिव और ब्राइट है और 120 हर्ट्ज भी काफ़ी स्मूथ और स्टेबल काम करता है। और पच्चीस हज़ार के प्राइस पॉइंट के अंदर ये एक इकलौता फ़ोन है जिसमें आपको curved display दी गई है। और इसके पावर हाउस की बात करें तो आपको इसमें पाँच हज़ार मिली एम्पेयर की बैटरी दी गई, जिसपे आपको आराम से एक दिन का बैटरी बैकअप भी मिल जाएगा। और इन द बॉक्स आपको 80 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया, बट ये फ़ोन 67 वाट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है, जो इस डिवाइस को 50 मिनट के अंदर फुल चार्ज कर देगा। और इसके चिपसेट की बात करें तो आपको इसमें MediaTek Dimensity 1080 का न्यू पावरफुल 5G चिपसेट दिया गया है, जो एक सिक्स एन एम बेस प्रोसेसर है, जिसका एंटुटू स्कोर 5 लाख के एबव देखने को मिल जाता है। और आप इसके एंटुटू स्कोर से ये इजीली एंटिसिपेट कर पाओगे ये प्रोसेसर एक्चुअली में कितना पावरफुल है। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया, 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जिसमें सैमसंग एच एम सिक्स का कैमरा सेंसर लगा है और आप इससे फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया और फ्रंट फेस कैमरा में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी शूटर दी गई है। और इसके कुछ कैमरा फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें beauty mode, night mode, H D R, slow motion जैसे अच्छे और यूजफुल कैमरा फीचर्स दिए गए, जिसके हेल्प से आप कमाल के पिक्चर्स और वीडियो ले पाओगे। तो गाइस यदि आपका बजट तीस हज़ार से काफ़ी कम है और आपको एक curved display वाला फ़ोन ही लेना है तो ये फ़ोन आपके लिए बिल्कुल बेस्ट रहने वाला है। और गाइस मेरे इस लिस्ट पे पहले नंबर पे आता है ओप्पो का लेटेस्ट smartphone ओप्पो रेनो 8T।
और इसमें आपको design display camera top notch की दी गई। तो चलिए डिटेल में जानते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, लेकिन उससे पहले इसके कुछ बेसिक फीचर्स और बिल्ड क्वालिटी के बारे में जान लेते हैं। तो इस फोन में आपको प्लास्टिक की बॉडी दी गई, तभी ये फोन दिखने में काफ़ी स्टाइलिश और अमेजिंग लगता है। और वैसे भी वीवो के SMARTPHONE दिखने में काफ़ी अच्छे होते हैं और इस फोन की इन हैंड फील भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि इस फोन का वेट सिर्फ 171 ग्राम है। तो ये फोन आपको यूज़ करने में सुपर लाइट वेट और कंफर्टेबल फील होने वाला है। और इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें डुअल स्टेरियो स्पीकर दिया गया, बट इसमें आपको हेडफोन जैक नहीं दिया गया है। और इसमें आपको 5G के टोटल 13 बैंड्स दिए गए हैं और सिक्योरिटी के लिए आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया। और इसके एट वन ट्वेंटी एट का प्राइस तीस हज़ार पड़ता है फ्लिपकार्ट के ऊपर। तो चलिए अब बात करते हैं इसके मेजर स्पेसिफिकेशन के बारे में और स्टार्ट करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो इसमें आपको 6.7 इंच की F H D plus curve display दी गई, जिसपे काम करते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज की फास्ट रिफ्रेश रेट और थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट और 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस भी इसके डिस्प्ले में दी गई है। एक लाइन में कहूँ तो इस फोन का डिस्प्ले बवाल है, जिसमें आपका मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस टॉप नॉच की मिल जाएगी। और इसके पावर हाउस की बात करें तो आपको इसमें 4800 मिली एम्पेयर की बैटरी दी गई, जो सपोर्ट करती है 67 वाट के फास्ट चार्जर को। और इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको इसमें स्नैपड्रैगन 695 का six N M base five G chipset दिया गया, जिसका एंटुटू स्कोर 4 लाख के एबव देखने को मिल जाता है। तीस हज़ार वाले SMARTPHONE के अंदर ये प्रोसेसर देना बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करता है, क्योंकि 15 से बीस हज़ार वाले SMARTPHONE के अंदर ये प्रोसेसर मिलना काफ़ी कॉमन है। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया, 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और डेप्थ कैमरा। फ्रंट पे आपको पंच होल में 32 मेगापिक्सल की सेल्फी शूटर दी गई है। ओप्पो के SMARTPHONE के कैमरा एक्चुअली में काफ़ी अच्छे होते हैं और इसका भी कैमरा रियली में काफ़ी इंप्रेसिव है, जिससे आप day light as well night में भी कमाल के पिक्चर्स और वीडियो ले पाओगे। और आप इसके बैक और फ्रंट दोनों कैमरा से टेन एटी पी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। तो दोस्तों यदि आपको एक curvedisplay वाला फ़ोन लेना है जिसमें आपको डिज़ाइन और कैमरा भी काफ़ी अच्छा मिल जाए तो आप इस डिवाइस को ज़रूर चेकआउट कर सकते हो फ्लिपकार्ट के ऊपर।